नमस्कार। योग के इस अंक में आज हम बताएंगे पेट और कमर से संबंधित कि कैसे आप पेट और कमर को ठीक रख सकते हैं। तो सबसे पहले आप दंडासन में बैठेंगे, ऐसे दंडासन में, और दंडासन में बैठने के बाद ये आप एक बार सांस को लेंगे और फिर यहाँ पर छोड़ेंगे सांस को, फिर यहाँ पर सांस लेंगे और फिर छोड़ते हुए जाएंगे, ये फिर सांस को लेंगे, फिर सांस को छोड़ेंगे, छोड़ते हुए जाना है, लेते हुए आना है सांस को, इनहेल और एक्सहेल करते हुए। और इसके बाद इसकी और भी प्रकरण है, ऐसे भी कर सकते हैं आप। ये इसे चक्की चालन बोलते हैं। ये सांस लेते हुए पूरे क्रॉस करेंगे ऐसे, और बिल्कुल ऐसे करते हुए फिर ऐसे ही दोनों साइड से करने हैं, जैसे कि फिर ये सांस लेते हुए ऐसे आएंगे, फिर इधर सांस छोड़ते हुए आना है। ठीक, ये प्रक्रियाएं हैं। इसके बाद हम दोनों पाँव को फैलाते हैं। ठीक, इसके बाद दोनों पाँव को हम फैलाएंगे और फैलाने के बाद ये ऐसे रहेंगे, ऐसे ऐसे हम रखेंगे दोनों पाँव को फैला करके। और इसमें फिर बारीकी रखना है कि ये थोड़ा नीचे भी आ सकता है, हो सकता है ये, और इसके बाद ये ऐसे, और इधर जाएंगे तो बाएं वाले हाथ दाएं दाएं पाँव पर, और बिल्कुल क्रॉस देखना है जहां तक देख सकते हैं, अपने हाथ को, दाहिने वाले हाथ को निरीक्षण करना है। ये ऐसे ऐसे जाना है। ये ये कमर और पीठ के, यानी कमर जो है पीठ, उसके लिए बहुत ही लाभकारी है। उसके साथ ही हम पेट को भी इससे, जैसे आप जाते हैं तो ये देखिए पेट पर प्रेशर पड़ता है, ये पेट पर प्रेशर पड़ता है सांस को लेने छोड़ने से। इससे हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो भी कंट्रोल होता है और हम क्योर होते हैं। ये हमने किया, जो भी आसन अभी हमने किया पेट और पीठ के लिए हमने किया, तो इस पर निरंतर करें और फिर पुनरावृत्ति अपने आसन में आ जाए। नमस्कार।